निर्गमर की पुस्तक उसका साथ बात ध्याए और उसका 14 वापत से आगे पढ़ेंगे तब यहवा ने मुसा से कहा फिरौन का मन कठोर हो गया हमने बात किया था आप से कि ये कठोरता क्यों हो रही थी मुसा को ठिक करने के लिए मुसा को मजबूत करने के लिए मुसा में दम भरने के लिए मुसा को अभी 40 साल का जीवन बिताना था परमेश्वर ये शुमति ने कहा कि संसार में तुमको कश्च होता है घबराओ नहीं मैंने संसार को जीत लिया है फिरौन का मन कठोर हो गया लेक कि आपकी कई एक समस्याएं, ये आपने स्वर्ग में धन इकठा किया है, और अब आपके टाइम है उसको विड्रॉग करने का, कि अब धन इकठा करने से काम नहीं चलेगा, कई लोग इकठा करके मर गए, खतम हो गए, इकठा करने के इसलिए कई आयाता है, कि जब जरूरत हो तो उसको निकाल लिया जाए, जी, तो कई लोग फिक्स डिपॉजिट करवाते, कि इसलिए करवाते कि जब जरूरत होगी तो तोड़वा लेंगे, बेटी की शादी होगी, बेटे की शादी होगी, घर खरिदना होगा, जमीन खरिदना होगा, जब कोई में, तो आज जो आ आप हो जाए कहीं फंस जाए आप आपके पास ताकत रहे विड्रॉ करने की और उससे आप पेमेंट करेंगे प्रेश देलोड अब सुनिए तब यहवा ने मुसा से कहा कि फिरॉन का मन कठोर हो गया है और वो इस प्रजा को जाने नहीं देता इसलिए बिहान को फिरॉन के पा पास भेजा है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे जिससे की वे जंगल में मेरी उपास ना करें और अब तक तुने मेरा कहना नहीं माना यहवा यों कहता है इससे तु जान लेगा कि मैं ही परमेशर हूं देख मैं अपने हाथ की लाठी को नील लदी के जल पर मारूंग कि अधिया ज़िए बदबू बेकार होता है कई बार हम लोग भी सड़ी मचली के गर्मी में निल नदी में मर जाएंगी निल नदी बसाने लगे अफकोर्स और नदी का पानी पीने के लिए मिस्टी आपको कोई मरी हुई मचली का पानी निकाल करके दें आपको उसमें अक्व पीने के लिए मिस्रियों का जी ना चाहेगा फिर यहवा ने मुसा से कहा हारुन से कह कि अपनी लाठी लेकर मिस्र देश में जितना जल है अर्थात उसकी नदिया नहरे जील और पोखरे सब के उपर अपना हाथ बढ़ा कि उसका जल लहू बन जाया देखिए दो लोग चम कॉंग कोई कोई पोखरा अब पर आप असुरान पोखरा जी करया जा error छाइए अचरे जीले उपोखरे सब के उपर अपना हाथ बढ़ा कि उनका जल लहू बन जाया और सारे मिस देश में काट और पत्थर दोनों भाती में जल पात्रों में लहू लहू हो जाएगा, अब सुनिए, दो जगा क्यों किया परमेशों ने, पोखरा पोखरी को क्यों किया, क्योंकि नीन लदी अक्सर लाल हो जाती थी, उसके अंदर एक LG, LG बोलते है, एक ट्रकार की घ घास उसके अंदर उकती है, जो लाल रंकी होती है, तो वो घास कभी-कभी बढ़ जाती थी, तो वो लाल रंकी हो जाती थी, ठीक, अब परमेशों ने कहा कि तुम लोग तो सोचे गए, रहे, ये तो LG होगी है, ये तो ये घास होगी है, तो नील नदी जो है, वो लाल रंक में होती थी तो परमेशन ने कहा कि तुम लोग सोचोगे कि यहां तो घास हुगी है इसलिए लाल हो गया इसका पानी बसा रहा है मैं पोखरों में भी लाल करूंगा तुम लोग जो अपना LG LG कर रहे हो जो घास कर रहे हो मैं वहां पर क्योंकि यह तुम्हारा चमतकार नहीं ह ये मेरा चमतकार है ये मेरी ताकत है काफ है मेरे साथ सारे आधा तो मिसर में तो पता चली गया था कि जंतर मंतर से कुछ होने वाला नहीं है जंतर मंतर किये थे अजगर बनाये थे, साप बनाये थे, साप निगल गये अब परमिशों ने कहा अब एक और काम करो अब नील नदी को भी मारो अब सुनिए देखते देखते नीद नदी के जल पर मारा और नदी का सब जल लहू बन गया हाँ एल जी पे लगी नहीं लहू बन गैा और नील्नदी में जो मच्छालियां थी वे मर गई और नदी में से दूर गंदाने गई है है Cham. और मिए जारी लोग नदी का पानी ना पी सके और बहूर हो गया तब मिसर के जादू हरो ने भी अपने तंत्र मंत्रों से वैसा ही किया तुम लोग तो खुदे मिस्र के जादुगरों ने भी अपने तंत्र मंत्रों से वैसे ही क्या किया तुम लोग भी लहू बना दिये देखिया यह जो अंतर मंतर जंतर वाले हैं यह आप ही के जीवन को दुखी करेंगे 200 रुपिया यहां रख दीजिए 500 रुपिया यहां रख दीजिए गहना उतार के दे दीजिए बाली उतार के दे दीजिए चूड़ी उतार के दे दीजिए इस गमचा में रख दीजिए बांध दीजिए हमारा जोले में रख दीजिए और हम चल दि तुम लोगों ने तुम लोग भी लहू बना दिये अरे तुम लोगों को तो रिवर्स करना था ना उस लहू को अगर पानी बनाते इस तुमने भी लहू बहाद बना दिया तुम तो और बेकार निकले तो भी फिरोन का मन हटीला हो गया और यहवा के कहने करुशार उसने मुसा और हारुन की नामानी फिरोन ने इस पर भी ध्यान नहीं दिया अच्छा और मुँ फेर के अपने घर में चला गया और तब मिस्री लोग पीने के जल के लिए नदी के आसपास खोदने लगे क्योंकि वे नदी का जल नहीं पी सकते थे और जब यहवा ने निल नदी को मारा था तब से साथ दिन हो चुके थे दो घटना बता करके हम आज बंद करते हैं आठवा आधिया है और तब यहवा ने फिर मुसा से कहा फिरौन के पास जाकर कह यहवा तुस्से इस प्रकार कहता है कि मेरी प्रजा के लोग को जाने दे जिससे वे मेरी उपास ना करे और यदि उन्हें जाने ना देगा तो सुन मैं में नदक भेज कर तेरे सारे देश को हानी पहुचाने वाला हूं और नील नदी मेंडकों से भर जाएगी और तेरे भावन में और तेरे बिछाने पर और तेरे ममी ममी मेंडक आगिया और तेरे कर्मचारियों के घरों में और तेरी प्रजाबे अरे चुपरा मेरी चद्दर पर भी चड़ गया मेरी रजाई में घुज गया तुछ पर और तेरी प्रजा और तेरे कमचारियों सभों पर मिंदग चड़ जाएंगे अभी सुनिया मैं बता अब मैं पढ़ दे रहा हूं उसके बाद मैं बता रहा हूं कि यह क्या हो क्या रहा था फिर यहावाने मुसा को आग्या दी कि हरुन से कह दे कि नदियों और जिल के उपर लाठी के साथ अपना हाथ बढ़ा कर मेंधुको को मिस्र देश पर चड़ाले आए आओ ऑओ मैंधा कुछ चल मीन्धा सब्सक्राइब हां बढ़ाकर मेड़कों को मिश्रदेश पर से पापरे बाप हाँ पूरा शेहर तो पूरा देश तो मेंदख मेंदख हो गया हुआ तब हाहरु ने मिश्र के जलाषे कaking उपर अपना हाथ बढ़ाया मेड़कों ने मिसे देश पर चाड़ कर उसे चा लिया अरी बाप रिभा खबरदार आप चंत्र मंत्र के चक्कर में रहेंगे तो जो मेंधक नहीं है उभी चले आएंगे आपके घर में हां जो बीमारी नहीं है वो भी चली आएगी मैं बहुत प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं हम लोग ज चाठो मेंडक उसके अंदर डाल दिये हालेलुया मुझसे मेरी प्रजा अच्छा तब फिरौन ने मुसा और हरुन को बुला कर कहा यहवा से बिंती करो कि मेंडको को मुझसे और मेरी प्रजा से दूर करे और मैं इसराली लोगों को जाने दूंगा हाहा क्या बात है जिससे यहवा के लिए बलिदान करे तब मुसा ने फिरौन से कहा इतनी बात पर तो मुझ पर तेरा घमंड रहे अब मैं तेरे और तेरे करमचारियों और प्रजा के निमित कब बिंती करूं कि यहवा तेरे पास से और तेरे घरों में से मेंडको को दूर करे और वे केवल नील में पाए जाएं उसने कहा कर सोचा कि और ट्राइ कर ले थोड़ा सा उसने कहा तेरे वचन के नुसार होगा जिससे तुझे यह ग्यात हो कि हमारे परमेशर यह हुआ के तुले कोई दूसरा नहीं अब सुनिए नील नदी और मेंधक इनके दो नील नदी इनकी देवता थे इनके इश्वर थे मिसरी लोग नील नदी की पूजा करते थे और पूजा करने के वो इसलिए थे कि वही मिसर देश पूरा रेगिस्तान है पूरा रेगिस्तान केवल नील नदी जहां से बहती है वहीं पर हर्याली पाई जाती है वहीं से नहरे निकाल करके ये फ़सल को देते थे और पीने का पानी था उनका। पहला हुकूम क्या है? तुम मुझे छोड़ दूसरे को इश्वर करके ना मनना। यही बताना चाहता था हमारा परमेश्वर यह हुआ। तुम्हारी नील नदी कोई परमेश्वर नहीं कोई देवता नहीं यहाँ देवता तो हम है यहाँ परमेश्वर हम है यहाँ परमेश्वरों के परमेश्वर हम है I am the king of kings and lord of lords राजाओ का राजाओ प्रभो का प्रभू मैं हूँ मैं तुमको चंगा कर सकता हूँ मैं तुमसे प्यार कर सकता हूँ मैं तुमको आजादी दे सकता हूँ मैं तुमको खाना खिला सकता हूँ मैं ही तुम्हारे लिए सब कुछ कर सकता हूँ सेवा मेरी करो नील नदी को इन्होंने अपना सब कुछ बना रखा था पूरी नील नदी लहू बन गई एक एक ताल पोकरे को लहू बाहा कर दिया और याद रखिएगा परमेश्वर ने सबसे पहले तो अजगर को अपने कंट्रोल में किया आप है मेरे साथ उत्पती की पुस्तक में क्या हुआ था कौन आया था हवा को बैकाने के लिए केचुव वाया था सबसे पहले तो साफ को की तो केंट्रोल कि जो के अर देके परमिशवर अपने उधार का रास्ता कैसे खोल रहा है जो साफ छुटा घूम रहा था जो बागए अदन में और बैका रहा था और यह कर रहा था फल खालो और यह उड़ाओगे परमिशर नहीं अब नहीं मुसा अब ये कंट्रोल में रहेगा दुष्टात्माओं को येशु मसी से पूछना पड़ा आपकी आग्या हो तो सुवरों में चले जाए हम लोग कहां जाएं अरे नरक में जाओ हमसे क्या मतलब है सुचिए आप दुष्टात्माओं भी उनके कहने में थी वो भी आकर के पूछ रही है चले जाएं तु हमें आग्या दे कि हम सुवरों में चले जाएं जाओ, मरो तुम लोग हमारे प्रभू के पास दुष्टात्माओं को भी कवर करने का कंट्रोल करने की ताकत है और वही ताकत हमको और आपको दिया है मित्रोब उसने अपने शकल और सूरत में हमें बनाया है आओ हम मनुश्य को अपनी समानता में, अपनी सूरत में बनाये आपके पास भी वो अधिकार होना चाहिए भूत से डर गये, दुश्टात्मा से डर गये, कहीं कुछ नहीं। सबसे पहले साप को कंट्रोल किया, और आपको याद होगा उत्पती की पुष्टक उसके पहले अध्याय में एक और चीज कंट्रोल की हुई थी पूरी दुनिया को, किस चीज ने कंट्रोल किया हुआ था, और सारी प्रिथी पर क्या मन रहाता था, गहरे जल की उपर क्या था वहाँ पर गहरा जल था पानी पानी था तो परमेश्वर ने दूसरा काम जो किया वो पानी को कंट्रोल किया आप देखते जाएए परमेश्वर एक के बाद कैसे अपनी ताकत अपने आप को इस्राइलियों पर मिस्रियों पर जाहिर कर रहा है कि हमने शैतान को कंट्रोल किया अब इस जल को भी कंट्रोल करना हम जानते है मैं वही परमेश्वर हो उतपती एक और एक का मैं परमेश्वर हो मेरी आत्मा जल के ऊपर मंढ रहती थी और मैंने कहा कि जल अलग हो जा तो जल अलग हो गया और आज भी ये जल मेरे कहने से मुसा लहू बन जाएगा आज भी ये कंट्रोल में है आप है मेरे साथ नू के जमाने में परमेश्वर ने कुछ और ने इस्तेमाल किया क्या इस्तेमाल किया जल का इस्तेमाल किया जब परमेश्वर ने चाहा तो जल बढ़ा और जब परमेश्वार ने पुर्वया चलाई तो जल खटके God has everything in control नील नदी को ये अपना देवता मानते थे तो आप कहिए कि फिर में इंढग को भी अपना देवता मानते थे ना ये नील नदी में पाए जाने वाले घडियालों को अपना देवता मानते थे अब बड़े बड़े घडियाल उसमें इतने घडियाल नील नदी में कि नाव से अगर पार करना है तो लाठी से मार मार करके हटाना पड़ेगा तो नील नदी में आप पार करने नावे घेर लेते हैं इतने घडियाल और वो घडियाल सारे मेंधकों को चबा जाते थे खा जाते थे तो निल लदी में एक भी मेंधक नहीं पाया जाता था और ये बड़ा गर्व करते थे घडियाल का बड़ा-बड़ा मुर्ति बनाते थे बड़ा-बड़ा फेस्टिवल होता था घडियाल फेस्टिवल होता था मगर मच फेस्टिवल होता था आज भी हमारे देश में जनरों की पूजा होती है हाती है, चुवा है, बिल्ली है, सबका, फुज़ा होता है, तो ये घड़ियाल की पुज़ा करते थे, कि हमारी नदी को साफ रखते, इनकी वज़ा से मिंधक नहीं आते हैं, परमेश्वर ने कहा कि देखे, तुम्हारे घड़ियाल कितना खाते हैं, आप हैं मेरे साथ, अपन गड़ियाल पर अगर इतनी ताक है तो तो खिलाओ तुम मिंधकों को और हम मिंधक भेज रहे हैं कोई है वेरे साथ आपकी जिंदगी में कितने भी गड़ियाल हो हमारा प्रभू सबसे महान है एक लेंग्वेज में उसको लिब्यातान बोलते है अयूप की पुस्तक में आपको मिलेगा लिब्यातान जो बड़ा वाला घड़ियाल होता उसको लिब्यातान बोलते और परमेशर ने पूछा कि क्या तू लिब्यातान को यानि घड़ियाल को कंट्रोल में कर सकता है परमेश्वर वहीं से लेके आ रहा था ये निर्गमन की पुस्तक से अयूप से पूछा था, अयूप तुमने पढ़ा होगा, निर्गमन की पुस्तक पढ़े होना, जो मुसा ने लिखा है, कि कैसे मैंने घडियालों को बिलकुल नेस नाबूत कर दिया, उनकी बेज़त करके रख दिया, खाओ जितने कितना तुम, कितना तुमारे में ताकत है, बहुत बड़े तुम, इश्वर बने हुए, बहुत बड़े देवता बने हुए, खाओ तुम, कितना खा सकते हूँ, हमारे परमिशन ने उनकी चीजों का मक्हौल उड़ाया, क्या तू लिभ्यातान को कंट्रोल कर सकता है, नहीं कर सकता है छोड़ आ कोई दूसरा इशोर नहीं है ना तुमारे घडियाल ना तुमारे मेंढक ना तुमारी निल लदी मैं ही परमिश्वर हूँ मैं ही कन्ट्रोल करता हूँ और जिस पर मैंहें पर्म्यश्व ने क्या कॉया इमारे डेवता अंडर अध्या आप हैं साथ तुम्हारे देवता देवी अंडर मेही रहें आपकि ठीक मैंने कहना कि ऊणड़िया लों की वज़े से अभी तक में ठाक नहीं रहे पढ़ देते प्रजाक निमीद पढ़िए निर्गमन की पुस्तक आठ्वा ध्याइट और नवी नवापत पढ़िए गसी तब मुसा ने फिरों से कहा इतनी बात पर तो मुझ पर तेरा घमन रहे अब मैं तेरे और तेरे करमचारियों और प्रजाक निमीद कब बिंती करूं क यहुआ तेरे पास से और तेरे घरों में से मेंड़कों को दूर करें और वे केवल नील नदी में पाए जाए जाए जिक आगे पढ़िए उसने का आकल उसने का तेरे वचन के अनुसार होगा जिससे तुझे यह ग्यात हो जाए कि हमारे परमेश्वय यहुआ के तूलिये और तिरे घरों में से धूर चाइंगे और प्रजा के पास तुर केवल नदी में नदी में रहेंगे कई वह से घड़ याग की थिम wrest a Karen की तुम घड़ी अब तुमको समझ में आ गया कि घड़ी आल कोनों काम के नहीं है सब घाली चपर यूट्यूब पर आप देख लीजेगा, आज भी भरमार में मेंड़क आपको पाए जाते हैं, घड़ियाल भी है, दरियाई घोड़ा भी है और मेंड़क भी है, परमेश्वर का नहीं हटाएंगे वहां से, कोई है मेरे साथ, देखिए यही है खुबी हमारे परमेश्वर की, कि दुनिया मरेगी, दुनिया जाएगी, लिखा है कि तेरे निकट हजार और तेरे बाई और दस हजार गिरेंगे, लेकिन वो मरी तेरे पास नहीं आएगी, हमको खुदावन बचा करके रखेगा, हम उसकी संतान है, हम उसके बेटे और बेटिया है, नील लदी के घड़िय कि आत्मा दी है, क्योंकि हम और आप किसी दूसरे को नहीं, अपने परमेश और यहावा को मानते, और उसी को जानते, और उसी के अरादना करते है, अपनी आखों को बंद कीजिएगा, हालेलूया, प्रभु तेरा धन्यवाद हो, तेरा धन्यवाद हो, खुदावन, कि आज आपने मुसा और हारुन की आत्मा हमारे में भेजी, आपने वो विश्वास द्रड किया हमारा, हालेलूया, प्रभु जी, हमें नहीं मालूम था, कि हम कौन है, हमें नहीं मालूम था, कि आपने कहा था, कि तुम नहीं जानते, कि तुम किस आत्मा के हो, प्रभु जी तेरा धन्यवाद हो कि आज आपने रिमाइंड हमें कराया कि हम उस आत्मा के है जो परमेश्वर की आत्मा है हालेलूया हम पवित्रात्मा की चलाए चलते है हम गोरंदकार से भरी हुई तरआई में हो करके चलेंगे लेकिन हानी से ना डरेंगे क्योंकि तू हमारे साथ है तेरा धन्यवाद करते है प्रभुजी कि फिरॉन का सामना करने के आपने ताकत दी है ये दुनिया की विपतियां आएंगी ये फिरॉन के कर्मचारियों पर आएंगी फिरॉन के दर्बार में आएंगी एक जगा नहीं लिखा है कि इस्राइलियों पर ये मेंधक चड़ करके आए क्योंकि परमेश्वन ने अपने लोगों को संभाल करके रखा था मित्रो खुदावंद आपको संभाल करके रखेगा वो आपके लिए एक देश पुरा करना चाहता है वो आपको फिर से लेने के लिए आना वाला है और अगर हम उसमें मर भी जाएंगे तो भी एक दिन जी उठेंगे हम नहीं बरबाद होंगे हम उसके साथ पाराबा, शीता, राराबा, हालेलूया हम उसके साथ बादलों में उठाये चाहेंगे और वो हमको लेने के लाने वाला है तुम्हारा मन व्याकूल ना हो मेंड़क दे करके तन भली व्याकूल हो जाए लेकिन याद रखना कि ये मेंड़क और ये घड़ियाल और नील नदी और जितनी चीजे है वो सब हमारे प्रभू के कंट्रोल में है ये कौन व्यक्ति है कि पानी और आंधी भी इसकी आग्या मानते है अरे ये वही है जिसने इनको पैदा किया है ये कौन व्यक्ति है जो नील नदी और मेंड़को और सब पर काबिस है ये हमारा राजाओ का राजा और प्रभू का प्रभू है थोड़ी जर के लिए धन्यवाद की दूआ कर लीजेगा प्रभुजी तेरा धन्यवाद हो उस आत्मा के लिए तेरा धन्यवाद हो हमारे विश्वास को बढ़ाने के लिए तेरा धन्यवाद हो तेरा वचन कितना जीवित पर वचन है प्रभुजी हम तो सोचते थे ये सिर्फ मुसा और हरुन की कहानी है आज पता चला ये तो मेरे जीवन की कहानी है आज पता चला कि हमें आपने फिरौन का सामना करने के लिए आत्मा दी है प्रभुजी आज आपने हमारे विश्वास को और बीद्रिड किया है और इसके लिए हम तेरा धन्यवाद करते हैं